Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगी सर्दियों में रूखी skin ki dekh bhal kaise करनी चाहिए। तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके पास के बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। skin ki dekh bhal ऐसा काम है जो हमें हर मौसम में करना चाहिए, लेकिन सर्दी के मौसम में skin से जुड़ी कई समस्या अचानक से बढ़ जाती है। इन समस्याओं में skin में ड्राइनेस, रूखापन बढ़ना, skin का फटना, एक्जिमा, सोराइसिस, फंगल इन्फेक्शन जैसी समस्या बढ़ जाती है। आज मैं इस वीडियो में आपको sardi me rukhi skin को चिकना और मुलायम बनाए रखने के लिए ग्यारह टिप्स दूंगी। इन टिप्स को फॉलो करके आपकी skin भी सुपर हैप्पी रहेगी। नंबर एक, गुनगुने पानी का इस्तेमाल। सर्दी में गर्म पानी से नहाना या फिर शावर लेने से अच्छा कुछ भी नहीं लगता। इसकी वजह से कम तापमान होने पर गर्म पानी से नहाना वाकई ठंडी से राहत देता है, लेकिन अगर आप अपनी skin से प्यार करते हैं तो ऐसा करने से बचें। नहाने या चेहरा धोने के लिए गर्म पानी की जगह गुनगुने पानी का इस्तेमाल करें। गर्म पानी तुरंत ही skin को ड्राई कर देती है। असल में गर्म पानी की वजह से skin में मौजूद प्राकृतिक तेल धुल जाता है, जिसकी वजह से skin में रूखापन और पपड़ी निकलने की समस्या होने लगती है। गुनगुने पानी से नहाने या फिर शावर लेने के बाद skin पर तुरंत ही मॉइस्चराइज़र लगाएं। इससे आपकी skin में नमी बनी रहेगी और रूखापन भी नहीं होगा। नंबर दो, खूब पानी पिएं। सर्दी में आप चाहे अपने घर पर हो या फिर अपने वर्क प्लेस पर, हवा रूखी ही होती है। इसकी वजह से आपके शरीर में मौजूद पानी आसानी से सूख जाता है। ऐसे में बहुत ज़रूरी है कि आप बहुत ज़्यादा पानी पिएं, जिसकी वजह से आपकी skin में नमी बनी रहेगी। हर घंटे एक गिलास पानी का सेवन ज़रूर करें। इसके अलावा आप अपने घर में एक बर्तन में पानी भर कर ज़रूर रखें। ये माहौल में नमी बरकरार रखता है और skin के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद भी होता है। नंबर तीन, स्किन केयर प्रोडक्ट सावधानी से चुनें। जो स्किन केयर प्रोडक्ट गर्मी में skin की केयर करते हैं, ज़रूरी नहीं कि वो सर्दी के मौसम में भी बेहतर साबित हो। इसके लिए ज़रूरी है कि आप मौसम के हिसाब से अपने स्किन केयर प्रोडक्ट में बदलाव करें। सर्दियों के मौसम में हेल्दी और ग्लोइंग skin पाने का राज स्किन केयर प्रोडक्ट के चुनाव में ही छुपा हुआ है। सर्दी में चेहरा धोने के लिए एक क्लेंजर का इस्तेमाल करें जिसमें मॉइस्चराइज़र भी मौजूद हो। ये चेहरे में अतिरिक्त नमी को रोके रखता है और रूखेपन से भी बचाता है। सर्दी के मौसम में मास्क और फेस पैक के अलावा ऑयल को हटाने वाले लोशन का भी कम से कम इस्तेमाल करना चाहिए। नंबर चार, skin को सुरक्षित रखें। सर्दियों में घर से बाहर निकलने से आपको skin की सुरक्षा पर ज़रूर ध्यान देना चाहिए। इसके लिए ज़्यादा ठंड होने पर हमेशा दस्ताने और टोपी पहनकर ही बाहर निकलें और सनस्क्रीन लोशन लगाना न भूलें। सूरज की गुनगुनी धूप सेकना भले ही हमें अच्छा लगता हो, लेकिन यूवी किरणें हमारी स्किन को काफ़ी नुकसान पहुंचा सकती है। सर्दी में यूवी किरणों से बचने के लिए हमेशा हमें सनस्क्रीन का इस्तेमाल करना चाहिए, जिसमें टाइटेनियम ऑक्साइड और जिंक ऑक्साइड मौजूद हो। नंबर पाँच, चेहरे को ज़्यादा न रगड़ें। चेहरे पर स्क्रब करवाने से हमें डेड सेल से छुटकारा पाने में मदद मिलती है, लेकिन सर्दियों के मौसम में चेहरे पर स्क्रब बहुत सावधानी से करना चाहिए। सर्दियों के ठंड और रूखे मौसम की वजह से पहले ही स्किन में नमी की मात्रा कम हो जाती है। स्क्रब करने से हमारी स्किन और भी ज़्यादा ड्राई हो सकती है। नंबर छः, हाथों को न करें अनदेखा। हाथों की त्वचा में शरीर के अन्य किसी भी हिस्से से कम तैलीय होती है। सबसे पहले हाथों से ही सर्दी के मौसम में रूखेपन की शिकायत शुरू होती है। रूखेपन के कारण स्किन के फटने और खुजली होने की शिकायत शुरू हो जाती है। इस समस्या से बचने के लिए आप मॉइस्चराइज़र का इस्तेमाल करें। नंबर सात, पैरों का भी रखें ख्याल। पैरों की नमी बरकरार रखने के लिए ग्लिसरीन और पेट्रोलियम जेली का इस्तेमाल करें। इसके अलावा इस बात का भी ख्याल रखें कि कभी-कभी पैरों में स्क्रब करना चाहिए। स्क्रब करने के बाद आप अपने पैरों पर मॉइस्चराइज़र का इस्तेमाल ज़रूर करें। नंबर आठ, गीले कपड़ों को लंबे समय तक न पहनें। गीले कपड़ों को लंबे समय तक पहनने से स्किन में खुजली की समस्या शुरू हो सकती है। बहुत से लोग सर्दी में हीटर ऑन करके बैठ जाते हैं। इस दौरान शरीर से थोड़ी मात्रा में ही लेकिन पसीना निकलता है। ऐसे में इनर जैसे कपड़ों को लंबे समय तक पहनना हानिकारक हो सकता है। मोजे और रुमाल जैसी चीज़ों को सिर्फ एक दिन ही इस्तेमाल करें। नंबर नौ, एलर्जी वाली चीज़ों से रहे दूर। अगर आपको स्किन में एक्जिमा जैसी समस्या है तो सर्दी के मौसम में स्किन की पुरानी समस्याओं का आना साधारण बात है। ऐसे में उन चीज़ों से दूरी बना कर रखें जिनसे आपको एलर्जी की समस्या होती है। बहुत से लोगों को ऊन या फिर ऊल से ही एलर्जी होती है। उन लोगों के लिए यह सलाह है कि या तो हाई क्वालिटी के ऊलन प्रोडक्ट का इस्तेमाल करें या फिर कॉटन सूत से बने विंटर वियर का इस्तेमाल करें। इससे आप खुद को ठंड के साथ-साथ एलर्जी से भी बचा पाएंगे। नंबर दस, skin care routine को फॉलो करें। skin care routine को फॉलो करना बहुत आसान है। आपको बहुत सी बेसिक और आसान skin care routine के बारे में जानकारी दूंगी जो आपकी स्किन को सर्दी के मौसम में हैप्पी बनाए रखेगा। इसके अलावा इस रूटीन को फॉलो करना बहुत ही आसान है। दिन में एक या दो बार स्किन की दो बार सफाई ज़रूर करें। कोशिश करें कि सुबह और सोने से पहले ये काम किया जाए। सुबह चेहरे को धोने के बाद मॉइस्चराइज़र का इस्तेमाल करना न भूलें। ये दिन भर आपकी स्किन में नमी को लॉक करके रखने में मदद करेगा।
इसके अलावा रात में हैवी मॉइस्चराइज़र या फिर ओवरनाइट क्रीम का इस्तेमाल ज़रूर करें। नंबर ग्यारह, डाइट का रखें ख्याल। बेरीज में काफ़ी मात्रा में विटामिन और एंटीऑक्सीडेंट पाए जाते हैं। ये पोषक तत्व ठंडे मौसम में हमारी स्किन को हेल्दी और बेहतर बनाए रखने में मदद करते हैं। इसके अलावा स्ट्रॉबेरी, अंगूर, ब्लूबेरी, रास्पबेरी, चेरी के साथ अमरूद का भी सेवन करना चाहिए। कई बार लोगों को ठंडी के मौसम में पानी पीने के लिए उठने में आलस आता है और ठंडी में प्यास भी कम लगती है, जिसकी वजह से शरीर में पानी की कमी हो सकती है। आप इस कमी को फलों, सब्जियों और दूसरे खाद्य पदार्थ के सेवन से पूरा कर सकते हैं। सर्दियों के मौसम में भरपूर मात्रा में सूप, सलाद, जूस और दूध का सेवन करें। इससे शरीर को, स्किन को हेल्दी बनाए रखने में मदद मिलती है। इन टिप्स को फॉलो करना मुश्किल बिल्कुल भी नहीं है और आप इन्हें आसानी से अपने डेली skin care routine का हिस्सा बना सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो आप इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो मिलते हैं हम अपने नेक्स्ट वीडियो के साथ।